चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पार्ट टू के साथ, पार्ट वन में मैंने सारा बेसिक पोर्शन आपके साथ डिसकस कर लिया है, तबाह के आपको पका लिया है, अब आप मसाला मारने की बारी है, in the sense, अब हम बात करेंगे थोड़े टेक्निकल क्या है, आएए, कई बार स्टूडेंट्स को सबार फुर्सती नहीं, चलिए, मेस्टर ए हैं, उन्होंने बीस हचार रुपे जम्या करवा है, ट्वैंटी थाउसेंट, और उन्होंने बोला, कि पहले दो साल, ब्याज मिलेगा आठ परसेंट, अगले तीन साल, ब्याज मिलेगा दस परसेंट, और जब आखरी साल होगा, फस्ट लास्ट इयर होगा, तो उसमें ब्याज मिलेगा नौ परसेंट, तीन बार अलग-अलग रेट से कंबाउंड ने को रहे हैं, पहले दो साल आठ परसेंट से, अगले तीन साल दस परसेंट से, और फिर नौ परसेंट से, टोटल, इन्होंने जो पैसा जमा करवाया, वो कितने साल हो के लिए करवाया, छे साल के लिए, तीक है, और रेट अफ इंटरस टाला, ये कोशर कैसे होगा सर, अरे बड़ा असान है बई, ए, पी, वन प्लस आई की पावर, आई वन की पावर, एन वन, वन प्लस, आई टू की पावर, एन टू वन प्लस, आई थ्री की पावर, एन थ्री, समझ माया, वन प्लस आई वन की पावर, एन वन प्लस आई टू की पावर, एन टू, वन प्लस आई थ्री की पावर, एन टू, वन प्लस आई थ्री की पावर, एन थ्री, और अगर जादा भी होता तो वो इस तरीके से चलता रहे कैसे देखो भई 20,000 रुपे जमा करवा है बोलो क्या है भी आज का रेट सर 8% 0.08 कितने साल के लिए सर 2 साल के लिए 1 प्लस कितने जमा कर रेट है 10.1 कितने साल के रहेगा 30 सा फिर 9 1 प्लस 0.09 कितने साल रहेगा मैं आपको 1000 वर बता चुका हूँ if maths is difficult ना मैं कभी उसे पढ़ा ही नहीं रहा होता हूँ मैं पढ़ाता हूँ असान चीज़े जो असान मुझे लगती है बास सीदी सी बास मुश्किल है मैं पढ़ाते है physics नहीं आती मुझे नहीं पढ़ाता मुश्किल लगती है मुझको 664 1.1 square cube 1.331 1.09 अब यह तो यही रहेगा यह आपने solve करके लिख लिया नौ 20,000 x 1.664 x 1.331 x 1.09 जादा हो गया मुझ रूको 1.1664 x 20,000 अब ठीका रहा है into 1.331 x 1.09 33844 यह आपका Mr. A का amount आगे है कब जब आपने different rates से compounding करें होफफुली आपको यहां तक सारी बातें clear है ठीक है एक question दो करोगे अपने आप पक्का वादा करो cheating दो नहीं करोगे चलो देता हूँ चले करिए question को पहले फटा-फट question लो डाउन कर लो वीडियो पॉस करिए अपने आप करिए final answer आप match करेंगे ठीक है तो देखते है answer क्या है इसका पी हमारा था 50,000 टाइम था हमारा पांच साल चेक है तो 50,000 1 प्लस पॉइंट जीरो एट sorry पाले 10% था for 2 years 1 प्लस 0.08 for next 3 years 1.1 का स्क्वार 1.21 0.08 into square cube तोड़ा बड़ा है चलो 1.25 9712 प्लस एजीब सी रैटिंग आरे है इस पर आज क्या हुआ है 1.25 9712 यह आपका 50,000 तो अब आपका आगया 1.21 into 1.25 9712 into 50,000 76213 हां जी यही आ रहा है यही आ रहा है तो आप अपने आपको एक डेडे मिल खिला सकते हैं कुछ मीठा हो जाए भाई कोशन क्या है मजा है क्या है मैस का है चली तो यह आपने देखा कि अगर multiple compounding हमारे सामने आती है तो हमें किस तरीके से question को tackle करने है अब मैं आपके साथ इसमें different category के और क्या questions आ सकते हैं उसके उपर discussion करने जा रहा हूँ आए शुरू करते हैं next question हमारे सामने है Mr. X deposited rupees 10,000 in a bank for 3 years offering interest at the rate of 6% compounded half yearly during first year 12% compounded quarterly during second year and 10% compounded continuously during third year चलिए देखते हैं क्या formula है amount is कुन सा लगेगा P 1 plus I N लेकिन क्योंकि half yearly तो यहां divide by 2 होगा यहां multiply by 2 होगा फिर अगले साल 1 plus I 2 जो भी है एक काम करते हैं इसे simply लेते हैं P 1 plus I1 N1 हाफ यह ले तो यहां पे divide by 2 यहां multiply by 2 1 plus I2 कि पावर N2 कितना है quarterly तो divide by 4 into 4 और उसके बाग क्या है compounded continuously तो E की पावर RT यही होता है चले अब किस तरीकी से करना है 10,000 रुपे हैं 1 1 plus 0.06 कि पावर 2 क्योंकि N हमारा 1 है ना E की साल के लिए divide by 2 1 plus 0.12 divided by 4 यहां पर 1 into 4 फिर E की पावर 0.1 multiply by 1 तो 10,000 0.06 0.06 0.06 divided by 2 plus 1 1.03 पावर 2 0.12 divided by 4 1 0.03 की पावर 4 और E पावर 0.1 1.03 तो तो दोनों तरफी पावर देखो वैसे अगर वैसे अगर same हो तो पावर add हो जाती है तो सीधा आप ऐसे लिए सकते हो 10,000 1.03 की पावर 6 क्योंकि अगर base same है तो हमारी जो पावर्स है वो क्या हो जाती है add into E की पावर 0.1 अब E की पावर पॉइंट 1 की value मुझे चेक करनी पड़ेगी आज़ा भारी क्यों दुखी कर रहा है 0.1052 सिखा चुका हूँ यह आपको दिखा हूँ देखना 1.1052 यह E की value लिगती है और वो 1.03 की पावर 6 है square cube 456 1.194 यह इसकी इदर रिवर्स में लिग दिए 1.03 की value है यह E की power point 1 की value है तो 21.1052 into 10,000 1.3196 कितना आगया 1.3196 चलिए अब हम move on करते है next question के उपर in how many quarters rupees 10,200 will become 20,000 at 9% compounded quarterly चल भाई क्या formula होता है a p 1 1 1 plus plus i quarter है तो divide by 4 and multiply by 4 और वो क्या कह रहे है कि मेरा amount कितना हो जाना चाहिए 20,000 रुपे जमा कितने करवाएं 10,200 रुपे तो amount हो गया मेरा 20,000 principle है मेरा 10,200 1 plus i.094 n का पता नहीं वो तो पूछी रहा है quarters पूछ रहा है बढ़ यहां तो years पता लगते हैं ठेक है अब आई यह solve करते हैं 20,000 divide by 10,200 बहुत बड़ा आ रहा है वैसे चले कुछ नहीं होता है 20,000 divided by 10,200 और इधर 0.09 divided by 4 plus 1 this is 1.0225 की power 4 है ठीक है 20,000 divided by 10,200 यहां है 1.960785 फाइव डीजी टक ले लो बहुत है अब यह कैसे करेंगे अब यह कैसे करेंगे अब एक बड़ जग मैं figures देख लूँ क्या थी 1.0225 की कुछ power है जो की होगे तो what I will do दियान से देखो छोटी सी स्क्रीन पर camera क्या गया रही 1.0225 यह लिखा है मैंने 1.0225 इंट ठीक है अब यह equal to हमें जब तक दभाना है जब तक 1.96 ना आ जाए और गिनते रहना है यह प्रेश्किया स्क्रीब पर 4 5 6 7 8 9 11 12 15 16 17 18 19 19 20 20 20 20 20 20 20 20 30 30 और 31 के नियर आपने देखा वहां 1.94 आ रहा था वहां 1.9 तो मैं 30 ले लेता हूं around ठीक है तो यह मैंने ले लिया कि इसकी पावर 30 जो है वह यह आ रही है तो 30 is equals to 4N इसके आगे एप्रॉक्स हाब जरूर लिखते न क्या लिख देंगे एप्रॉक्स ठीक है समझ मैं आना आपको दुबार रिपीट करो अरे पेशर मों पॉस करो थोड़ा बैक करो तुबार देख लो वीडियो का यही तो फायद है है तो N आगे आपका 30 by 4 7.5 क्या अगे आपका 7.5 यह एप्रॉक्स है तो अल्मूस्ट साड़े साथ इयर्स अगर मैं एप्रॉक्स की बात करूं तो लगेंगे हमें तो अगर मुझे इसे number of quarters में convert करना है तो आपके number of quarters आएंगे लगबग 30 7.5 और एक में कितने होते हैं 4 और इसके आगे एप्रॉक्स जरूर लगा कि आजाना बन गई आपकी कहान नहीं समझ मैं कैसे करना है दोबहरा से pause करके दोबहरा देख लो नहीं समझ मैं 1.0225 into equal to पे पहले क्या आता है square फिर q4 और कब तक करना है जब तक 1.96 ना आ जाए 1.94 सब तिंग आ रहा था 30 पे 1.99 31 पे दोनों ले लो जो मर जी ले लो ठीक है जादा depth में जाने की ज़र उतनी अप्रोक्स लगा के अपने answer निकाल दी log से जाओ के time बहुत लगेगा accuracy उसके अंदर भी आएगी इसकी guarantee नहीं चेक है इस तरीके से आप करो next पर आते है बहुत ही important question है यह बड़ा beautiful question दिल में तर गया question इसलिए मैंने ले लिया a man borrows रुपी 750 from money lender and bill is renewed after every half year साड़े 700 रुपे उधार लिये और हर half year में हर half year के अंदर क्या होता है इस bill को renew किया जाता है renew कैसे किया जाता है वो देखो at an increase of 21% मतलब हर आदे साल पे bill का amount 21% बढ़ जाएगा कितने साल में वो amount साड़े 7000 हो जाएगा हो तो बहुत जल्दी जाएगा 21% हर 6 महिने पे बढ़ ले मतलब कहीं न कहीं अगर आप देखो तो हमारी compounding हो रही है सीधे सीधे नहीं बोला compounding हो रही है और वो भी हो रही है half yearly हाया ना जिसमें हमें पता है initial amount हमारा साड़े 700 है और जो final amount है वो हमारा साड़े 7000 है नहीं ap 1 plus i by 2 n multiply by 2 साड़े 7000 साड़े 700 1 plus 0.21 चेक है n तो निकालना है into divide by 2 यही यहां पर आपका blender हो जाएगा यह divide by point 2 करने की जोड़ा है divide by 2 करने की जोड़ा नहीं है ऐसा क्यों क्या हो गया क्यों नहीं क्या divide by 2 यही सोच रहे हो ना सब पताता हूं द्यान से सुनो क्यों नहीं कर रहे divide by 2 अरे बे शर्मों 21% लिखा हुआ 21% पर अनम नहीं लिखा हुआ अगर 21% पर अनम लिखा होता तो उसका मतलब होता हर साल 21% बढ़ता है 21% मतलब हर 6 महीने पर 21% बढ़ता है अगर पर अनम वर्ड मेंशन नहीं है तो आपको divide by 2 करने की ज़रत नहीं है वर्ड पर अनम नहीं है पर अनम इस नोट गिवन तो नहीं तो नहीं है तो नहीं है है साल का होता है divide by two करके मैं उसे half yearly लाता हूँ अभी तो है already half yearly समझ आ गया अच्छी बात है नहीं आया बस इतना समझ लो पर है नम नहीं है इसलिए divide by two नहीं कर तो अब 10 by 750 के नीचे आ जाएगा 1.21 ये 2N नहीं हा न भाई तो बोलो न आग उठाओ यंत्र वही प्रक्रिया दुबारा से करनी है है पूरी क्या वन पॉइंट टू वन ठीक है इन टू इकवल टू कब तक प्रेस करना है जब तक 10 न आ जाए ठीक है तो आओ पहले एकवल टू को वह क्या बोलते है स्क्वेर क्यूब 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 पे आगया है 9.84 लिख ले तो भाई मैं भूल जाता हूं थर्टीन पे आ रहा है 11.9 तो आप लिखेंगे 6 एर्स साथ में बहुत ही बड़ी एप्रोक्स तो आप लिखेंगे छे साल के अंदर जो अमाउंट है वो लगभग साड़े साथ हजार रुपे हो जाएगा 10 कुला मगमान भला नहीं करेगा ऐसे मनी लिटनर का चली आगे बात करते हैं अंगले कोशन की Mr. A borrowed 20,000 from a bank for 6 year at the rate of 6% 8% per annum compounded quarterly and rupees 18,000 from a friend at the rate of 8% compounded continuously इस में per annum नहीं भी लिखावा तो फरक नहीं पड़ता for the same period हो find is total habitual दो different questions है हमारे पास पहले में amount निगा लेंगे 20,000 1 plus 0.08 quarterly है तो divide by 4 6 years 6 into 4 चाहिए और continuously वह लेगा 18,000 e 0.08 multiply by 6 very good चाहिए गए हूँ नहीं बढाक होन रहा है 1.02 1.02 मजा करों अच्छे बच्चे हो तुम लोग इसले सीख लो 1.02 की पावर 24 into square 1.02 square Q45 1.6084 into 20 32169 32169 compound it continuously 18 जर 1.08 into 6 e की पावर 0.48 e की पावर 0.48 वेल्यू देखू आजा भाई 1.6161 multiply गा साइन ऐसा बनाता है मक्ही मर गई हो 1.6161 into 18 29089 ठीक है जी अच्छा है amount कम था ना मैं कहूँ continuously में कम कैसे आ रहा है 32169 प्लस 29089 32169 प्लस 290189 29089 प्लस 32169 61258 दिस इस तो तो तल लाप्रिटी समझ में आ गया चले आगे बात करते है भाही sum of money invested at the rate of 20% per annum for 2 years fetches 482 more if interest is compounded semi-annually instead of annually जाय बजरांगली कह रहा है जी 20% के हसाब से कुछ principle है पता नहीं कितना है rate of interest है जी 20% time है जी 2 साल ठीक है कहता अगर मैं compounded करूँ न semi-annually तो उससे जो ब्याज बनता है वो जादा है compounded annually के मुकाबले अच्छा भई और कितना जाद है 42 क्या जाद है sum of money interest जाद है interest principle amount ही जाद हो क्या जाद है interest अरे पेशर मों interest जाद है तो by default principle भी तो जाद होगा amount भी तो जाद होगा तो क्या फरक पढ़ता है वो बोल देता 482 more if interest sorry यहाँ पर चलो यह तो मैंने गलत पढ़ लिया sum of money invested भी इस percent for two year fetches 482 more अगर वो यह interest भी लिग दे कोई फरक नहीं पढ़ता क्योंकि interest की वज़े से amount फाल्ट होता है चलो अब semi-nually करते हैं तो क्या formula होता है p 1 plus i divide by 2 n multiply by 2 यह करते हैं तो एकदम शरीफो वाला formula t2 p 1 plus 0.2 चेक है और divide by 2 2 into 2 p 1 plus 0.2 की पावर 2 482 0.2 divided by 2 0.1 p 1 plus 0.1 की पावर 4 1.2 की पावर 2 482 1.1 की पावर 4 4 4 p 4 4 p 482 minus 1.46 4 1 0.2 4 1 9 ना तर नीं नी है 4 1 P 482 तो P is 482 divided by 0.0241 2 divided by 0.0241 तो P आगे हमारा 20,000 मतलब 20,000 पर हमने जमा किये थे इनिशिल समझ आगया निया है क्या गड़ना निया है पॉस बैक रिवाइट आगया अच्छी बाद आगयो वड़ते हैं Sum of money invested at the rate of 4% per annum compoundly annually gives an interest of 25 in a second year पापड़िया, find the interest of third year, बेश्यरम के रहे जी, second year तना आल है, 25 रुप एदा ब्याज मिल या सी 25 रुपीज आगयो आगयो तो दो one thing amount at the end of second year दूजरे साल के अंत में जो भी amount है, अगर मैं उसे minus कर दूँ amount at the end of first year तो tell me, tell me, what will be the left, what will lift interest of second year वो यार क्या बात कर दी, कितना simple है, भाई, यह देखो यहाँ पैसे जमा करवा है, यहाँ पहला साल खतम हुआ, बन गया वो a1, यहाँ तूसरा साल खतम हुआ, बन गया a2, a1 से a2 जो है, वो क्या जमा हुआ होगा, a1 प्लस second year का ब्याज, इससे हिंदी में नहीं समझा सकता, और चाला, is equals to a2, a1, मतलब first year के end में जो amount मिला, उसमें second year का ब्याज ही तो जोड़ा होगा, तो वो ही तो किया मैंने, अगर मुझे second year interest निकालना है, दूसरे साल का interest निकालना है, तो मैंने क्या किया, amount at the end of second year minus amount at the end of first year, देखो इदा, अब amount at the end of second year, P, 1 plus 0.04 की पावर 2, P, 1 plus 0.04 की पावर 1, ते 25, बहुत बड़े हैं, 0.04 का स्क्राइर, 1.0816, P, 1.04, P, 25, पावर 2, 0.0416, P, 25, बहुत बहुत बड़े हैं, 0.0416, ते लगभग लगभग 600 रुपए, 601 रुपए, समझना है अब नई find interest of third year पूछा है चले भाई तेरे को भी निकाली देते है third year का interest तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा हम सही कह रहूँ amount at the end of third year minus amount at the end of second year ठीक है तो 601 1 plus 0.04 3 601 plus 0.04 की पावर 2 601 खुशे लो आजाए यार 601 निकाल लो भाई 1.04 की पावर स्क्वेर क्यूब 502 इन्टू 601 इन्टो 601 676 1.04 1.04 इन्टो स्क्वेर इन्टो 601 605 पूरे 26 रुबें इंट्रस्ट है थर्ड येर का थर्ड येर का भी आज कितना आगया 26 रुबें समझ आ रहा है बोलो हाँ चला अब आपके लिए आखरी कोश्चन नहीं हाँ कर दे भाई क्यों दुखी कर रहा है ये में इन वेस्ट इट दे रेट अरेट पर रेनम कंपाउंडिंग क्वाटर ली या साड़े तसपर सेंट एनुट कॉटर ली निगाल लो एक बार साड़े तसपर सेंट कंपाउंडिट आनुटर ली जो जादा और अब कर दे है अपने आप करो चलो, फिर solution देखना बस, option 1, 10% per annum, compounded, quarterly, तो 10,000, 1 plus 0.1 की पावर, 5 divided by 4 into 4, 0.1 divided by 4, so on, into, 1.025 की पावर, 20, 16386, next, compounded annually, option 2, compounded annually, 10% per annum, लिख दो ही, presentation बहुत जरूरी होती है, paper में, compounded annually, वो वीडियो देख लिए मेरी, how to improve paper presentation, नहीं देखे, चलो, देख लो, उसको जाके, फायदा में देखा, 10,000, 1 plus 0.15, नहीं, फिर पताओ अभी, शी देख, 10.5, तो लिख हो, 10.5 दिए बाइ 100, 0.105, and it is for 5 years, 0.105, into, square, cube, 4, 5, into 10,000, 1,6, 4, 7, 4, to which one is better, option 2, that is investment, पूरा लिखना है एग्जाम में, at the rate of 10% per annum, compounded, annually, is better, ठीक है, तो आपने यहां तक मेर साथ यह पार्ट भी cover-up किया, अब हम next part के अंदर देखते हैं, और छोटे मुटे questions किस तरीके, यहां तक आप major part मेर साथ कर चुके हैं, इसमें बाद मैं बात करूँगा, effective rate of interest की, and जो आपका क्या बोलते हैं, depreciation selected, इसमें question आते हैं, हाँ depreciation selected भी आते हैं, चले,